नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Saral Gharelu Nuskhe में। धूप से हुई काली त्वचा को साफ करने का रामबाण घरेलू नुस्खा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी त्वचा धूप में काली हो गई है और आप इससे बहुत परेशान हो चुके हैं तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेके आया हूं जिससे आपकी त्वचा का रंग हफ्ते भर में साफ हो जाएगा। दोस्तों, नुस्खे बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल Saral Gharelu Nuskhe को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए सौंदर्य बढ़ाने के रोज़ाना नए-नए घरेलू नुस्खे लेके आता रहता हूं। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको किन-किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने लिया है यहाँ पे बेसन और दोस्तों मैंने लिया है हल्दी और ये रहा दोस्तों राई का तेल। जी हाँ दोस्तों, आपको इस नुस्खे के लिए तीन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों, अब हम जान लेते हैं कि इसे बनाना कैसे है। तो दोस्तों, इस घरेलू नुस्खे को बनाने के लिए आपको लेना होगा एक चम्मच बेसन। ये मैं एक चम्मच बेसन ले लेता हूँ। और दोस्तों, आपको लेना है एक चौथाई चम्मच हल्दी, करीब इतनी हल्दी आपको लेना है। और दोस्तों, इसमें आपको मैं ये बता दूं कि आपको तेल अपनी आवश्यकता अनुसार ही लेना है। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं इसमें तेल डाल लेता हूं। पहले दोस्तों मैं एक चम्मच तेल डालता हूं और इसको मिक्स करता हूं। दोस्तों, मैं इसमें तेल एक चम्मच और डालने जा रहा हूं और मिक्स कर लेता हूं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस मिक्सचर को बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना है। ठीक है दोस्तों, ये मिक्सचर हो गया है आपका तैयार। दोस्तों, ये मिक्सचर तैयार हो चुका है। आप देख रहे हैं कि ये कितना गाढ़ा है या कितना पतला है। आपको ऐसे ही बिल्कुल रखना है इसे। ठीक है दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि इसको लगाना कैसे है। दोस्तों, इसे आप अपनी त्वचा पे, जहाँ पे आपकी त्वचा का रंग धूप की किरणों से काला हो गया है, वहाँ पे आपको इसको लगा लेना है। और दोस्तों, लगाने के बाद आप इसे आधे घंटे के लिए अपनी त्वचा पे छोड़ दीजिए।
उसके बाद दोस्तों आप इसे साफ पानी से अपने त्वचा को धो लीजिए। दोस्तों आपको इस नुस्खे का प्रयोग रोज़ाना हफ्ते भर करना होगा, जिससे आप देखेंगे कि आपकी त्वचा जहाँ पे धूप की किरणों से काली हो गई है, आपकी त्वचा का रंग वहाँ पे निखर जाएगा और आपकी त्वचा का रंग साफ भी हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल Saral Gharelu Nuskhe को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसे ही सौंदर्य बढ़ाने के घरेलू नुस्खे लेके आता रहता हूँ। दोस्तों मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।